अंकिता हत्यकान को लेकर पूरे उत्राखंड में आक्रोश का माहौल है लोगों ने अंकिता के लिए नियाई की मांग को लेकर प्रदर्शन किया है वहीं हत्यकान को लेकर केंडरी रक्षादाज्य मंत्री अजय भट ने पीडित परिवार किरपती गहरी समवेतनाय जाहिर की है उन्होंने कहा कि दोश्यों को बक्षा नहीं जाएगा साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्य मंत्री ने मामले में असाइटी भी गठित कर दी है जाज के बाद सरकार दोश्यों के खिलाब कारवाई करेगी बता दे कि अंकिता भंडारी एक रिसॉर्ट में रिसेप्शनिस्ट की नौकरी करती थी जहां उसके साथ जगन्ने अपरात को अंजाम दिया गया आरोप्यों ने अंकिता पर गलत काम करने के लिए दबाव बनाया और इंकार करने पर अंकिता भंडारी को नहर में धक्काडे कर हत्या कर दी गए बताये जा रहा है कि वारदात को अंजाम रिसॉर्ट के मालिक ने दो करमचारियों के साथ मिलकर दिया रिसॉर्ट का मालिक हरीद्वार के भाशपानेता विनूत आरे का बेटा है हलद्वानी से दीपक अधिकारी की रिपोर्ट को जगन के अपराग करनेवाले अपरादी हैं उनकी बूरी चैने आपके सामने छेलों के अंदर सीकच्छों में बंद होगी यह मैं आपको आस्फ़स्त करता हूं हमारी सरकार में बहुत अच्छा काम किया है हम अब हमारी हैं हमारी बेटा की पेटी के साथ दखन्या अपराथ किया गया मन बहुत विद्धिन्ण है और जो किया गया वो करिंदों का काम है उसमें साइटी कर्कित हो गई है कोई भी उस चेंज में जितने भी जोग होंगे कोई भी बक्षा नहीं जाएगा मैं आपको यह आस्थास तक उसमें साइब सेच्सामी बिंसे।